मा वनम् चिन्धी सव्याग्रम् मा व्याग्रह निनिशन्वनां वनम् ही रक्षते व्याग्रव व्याग्रां रक्षती काननम् बाग और मैं बाग बस नाम ही काफी एक ऐसा प्राणी जो सिर्फ जंगल का राजा ही नहीं सही मायनों में जंगल का रखवाला है ऐसा ठाट बाट सिर्फ राजाओं में ही पाया जाता है वो भी उन राजाओं में जिनके रहने पर बागी सबका अस्तित्व निर्भर है अस्तित्व हम इंसानों का भी इसलिए तो धर्मों में बाग और अन्ने जीवों को देवी देवताओं के साथ वहन के रूप में दर्शाया गया है शक्ति की प्रतीक माद दुर्गा के वहन के रूप में बाग ही तो है वाग ये पराक्रमाचा प्रतीक मान लगेगा अनि मनुनाच कदाची दसे एकादे वेक्ति लगा आपन वंट अरे तू जानवर है तो रागे तो पन त्यागा वारेश शेर असम पन वंट तो त्यागा त्यागा तेचा चेह अबर कवतु की ये तो लगबक देड़ सो दो साल पूर्व इस प्रतवी बर देड़ अरब मनुष्य थे आज सारे साथ अरब मनुष्य का निवास उस्थान है ये ग्रह इतने ही वर्षों में बागों की संख्या एक लाग से घट कर सिर्फ तीन से चार हजार तक रह गई है मनुष्य के जीवन के लिए महत्वपून तत्व, जल, जमीन और वायू का स्रूत जंगल ही तो है भारत में लगबग तीन सो पचास नदियों का उदगम बाग के निवास स्थान चे ही होता है वाग सा है की जाचा हैबिटैट मुए आपल पाणी आपले जे जलस्तिरोत नदेत जलस्तिरोत नदेत नदेत, आपले जलस्तिरोत नदेत 15 tai VERट न सдаँ जिस जंगल में बाग है वहाँ जंगल सुरक्षित है वहाँ के सभी छोटे बड़े प्राणी सुरक्षित है क्यूंकि वहाँ मनिश्य का हस्तक शेप कम है पेड़ पौदे सुरक्षित है और जल की उचित मात्रा भी है यही पेड़ पौदे मनिश्य को जीवित रखने के लिए ऑक्सिजन प्रधान करते हैं और वातावरण को शुद्ध रखते हैं जल जमीन जंगल और जानवर यह तीन गोष्टीच आधरवर अपले भविश्य अतले जीवन अल्मून है जाडां ची ही संख्या वांडवाई ची है पर्यावर्ना ची समत्तों सामड़ाई चा है पर इस बाग को कई खत्रों का सामना करना पड़ता है चेन जैसे देशों में इनकी खाल और हड़ी से बनी दवाईयां बेची जाती है ऐसे अवैद बेबार में करूनो रूप्या लगा है प्रगतिशी देशों में बाग का निवास थान जंगल और एक जंगल से दूसरे जंगल को जाने वाले वनमार्ग कम होते जा रहे हैं खेप, गाउं, शहर, रास्ते, कारखाने सब बाग के निवास थान को कम करने में लगे हुए हैं क्या हम इन बचे हुए बागों को सुरक्षित रख पाएंगे? क्या हमारी आने वाली पीडी इन्हें जीवित देख पाएगी? बाग बचाना कोई मुश्किल काम नहीं है सिर्फ जरूरत है सभी स्तरों पर द्रड इच्छा शक्ते के मेरा फोटो और अल्बम बनाने का व्योसा है हम लोग जो अल्बम बनाते हैं उसके लिए लगने वाली बैक्स जंगल के पास जो गाओं है वहाँ पे महिला बचदगट जारा बनाएगी जो बैक्स हैं उसको हम वहां से खरीतते हैं बच्चों में पर्यावरन का महत्व क्या है उनकी रूची जापरूद करने के लिए हम स्कूल में अलग अलग तरह के कॉंपिटीशन और राजक्र गडिजस करते हैं हम जो भी रिसार्ज כि करते हैं उससे जो इनफर्मेशन आता है HS देपार्टेंट के लिए से फोरेसी विस्टेपार्टमें ए दमी means करें,management उसके और चंजर्वेशन से भीछ उससाब से हम ये लुद्टॉ टाइम तरइम फोरेस्ट डिपार्मेंट के साथ शेयर करें हमारा रोल यह बनता है कि हमें जो जंगल और वायलाइफ के उपर जो इन्फरमेशन मिलता है वो हम एनलाइस करें और वो फैक्ट्स जो आते हैं उसको एनलाइस करें और उसको हम करेक्टली प्रेजन करें न्यूस पेपर में हम भी हमारे योगदान कर रहे हैं, हम किताबों पर कवर नहीं लगाते हैं, इससे बहुत सारे पेड़ कटने से बचते हैं मैं कार्परेट जगह से हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि जंकल के पास रहने वाले यूगो को मैं मेरी कंपनी तथा अन्ने जगह पर रोजगार दे सको CSR याने की कार्परेट सोशल प्रिस्पोर्टि के ताहत, कंपली फॉरेस्ट प्रटक्शन में मदद कर सकती है तथा जंकल के पास बसे गाओं की परसिती सुधारने भी मदद कर सकती है हमने सोचा कि हम सोलर एनरजी जो रिन्यूबल सोर्स है वो यूज करेंगे तो हमारे इस चोटे से प्रयास से जंगल बचता है जिससे बाग और अन्य प्रानियों का घर बचता है हम जंगल से सटे हुए गाओं में परियावरन शिक्षा के हेतू अलग-अलग कार्योक्रोमा का आयजन कर रहे है बाग से लेके जंगल को क्यों बचाना है यह बताने की कोशिश करते है वनकरमचारी और अधिकारियों के मारफत यह आरुग्य शिपिर हमने जब किये यह आरुग्य शिपिर वन और बाग संवर्दन के लिए एक बहुत-बड़ा कदम साबित हो रहा ऐसा मुझे लगता है मैंने प्रत्रम ट्रेनिंग किया था और जहां के जो भी गडामीन लोग है जंगल वाशी जो भी लड़के है उन्हें रोजगार प्राप्त हो और इनका जो भी जंगल में जो भी निर्बार है हो वो इन से कम हो इसलिए इनको रोजगार मिले इसलिए आप मैं बच्चों को पर्यटकों को जंगल और अन्य जानवरों के बारे में बताते हैं, ये तरह हम बाग सवर्दन में योगदान करते हैं हमारा गाउ जंगल के पास में है, हम सभी गाउसी जंगल पे किसी भी प्रकार के इंडन के लिए निरबर नहीं है हमें LPG connection का what up हुआ है जब भी जंगल में आपती जनक परिस्तिती निर्मान होती है तब हम सभी गावाले forest वालों की मदद करते है इसी तरह हम सब गावाले बाक समवर्दन के लिए योगदान देते हैं अपले देशातला सरवात मोठी संपतिकाया सेल तर नैसरगीक वन नदी अपली माती यहला राखुन ठेवने यहला नैसरगीक स्थितित ठेवने एक काम अपले वन विभागा चे करमचारी वन आयाफस चाधिकारी हे करता है तर अपले देशाची हतली सुरक्षा करना रे सरवात महतोवा चे घटकाया मैं मेरे टीम के साथ गावालों की भी जंगल के सवरक्षन के लिए साहता लेता हूँ बाग के सवरक्षन से जंगल का सवरक्षन होता है और जंगल फूलता और बलता है फॉरस्स डिपार्टमेट्ट जो काम करते हैं, आपका जोश और जो निलर है अपके, वो हमारे फॉरस्ट को महपपूर और मजबूत रख रहा हैं, और मैं आपको सलाम करता हूँ. हर कोई इसमें सहयोग कर सकता है, और तब ही बाग सुरक्षित होगा, जंगल सुरक्षित होगी, और साथ ही सुरक्षित होगा इंसान भी. मैं खुश हो कि बाग और जंगल के सवर्दन में हमारा भी योगदान है. हाँ, बाग बचाना हम सब के हाथ में है. ये सुंदर प्राणी आज भारत की शान है. है, कल दुनिया की शान बनेगा. पगि maintainer o Netz फ़ रह को अत्यों aur स정ना बनेगा.